राम राम दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे channel H S S C exam cracker पर। दोस्तों, जो आपका फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है देहरादून, उसमें एक भर्ती आ गई है, ठीक है। तो किस टाइप की भर्ती है, कौन-कौन सी पोस्ट हैं, इसको हम देखेंगे इस वीडियो में। तो प्लीज़ वीडियो में बने रहिए, वीडियो को प्लीज़ स्किप मत करना कोई भाई, ठीक है ना, स्किप मत करना भाई, ठीक है। तो दोस्तों ये देख लो, आपके जो फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं, आपके 20 तारीख से आपके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और लास्ट डेट आपकी रहेगी 19 जनवरी, ठीक है। और इसमें साथ साथ आपको एग्जाम डेट भी बता दी गई है, फरवरी 2023 में आपका एग्जाम होगा, ठीक है। फरवरी 2023 में आपका एग्जाम होगा, ये बात ध्यान में रखना, ठीक है। और दोस्तों कोई भाई वीडियो को स्किप करे उससे पहले मैं बता देना चाहता हूँ, टेन वालों के लिए और प्लस टू वालों के लिए भर्ती है भाई, ठीक है। तो वीडियो को देख लेना, ज़्यादा हायर क्वालिफिकेशन नहीं मांगी गई है। वीडियो को प्लीज़ देखना, ये वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है क्योंकि हमने ऑफिशियल नोटिफिकेशन खोला हुआ है, तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन पढ़ने में थोड़ा टाइम लगेगा, तो प्लीज़ वीडियो को ध्यान से देखना। चलिए देख लेते हैं क्या है इस वीडियो में। तो दोस्तों ये रहा सबसे पहली पोस्ट आपके सामने, टेक्निकल फील्ड लैब रिसर्च, ठीक है। इसकी टोटल आपके पास 23 पोस्ट हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है इसके लिए, प्लस टू पास होना चाहिए भाई, ठीक है, प्लस टू पास होना चाहिए साइंस से, ठीक है। 18 से लेकर 30 साल तक आपकी एज काउंट की जाएगी, 18 से 30 तक, ठीक है। दूसरी जो भर्ती है हमारी उसको देख लेते हैं, दूसरी भर्ती किसके ऊपर आई है, जो आपका टेक्नीशियन मेंटेनेंस में है उसकी ये भर्ती है और इसकी टोटल आपकी 3 पोस्ट रहेंगी, ठीक है, 3 पोस्ट रहेंगी। आपको आईटीआई पास होना ज़रूरी है, आईटीआई पास होना ज़रूरी है। एज फैक्टर इसका भी वही रहेगा, 18 से 30 साल, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं टेक्निकल असिस्टेंट की, पैरामेडिकल स्टाफ की भर्ती है। इसमें आपका स्टाफ नर्स होगी, फार्मासिस्ट होगी, ठीक है, फिजियोथेरेपिस्ट होगी, लैब टेक्नीशियन होगी, ठीक है। इसमें आपको बैचलर डिग्री होनी चाहिए, रेलेवेंट फील्ड में आपकी बैचलर डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। चौथी पोस्ट फिर आपकी आ गई प्लस टू लेवल की फिर से, ठीक है। एलडीसी क्लर्क की ये भर्ती है भाई, एलडीसी क्लर्क की ये भर्ती है, सेंटर लेवल की आपकी जॉब रहेगी, वही फिर आपका प्लस टू पास होना चाहिए और 35 W P M word per minute की आपकी स्पीड होनी चाहिए। इसमें 18 से 27 का आपका एज देखा जाएगा। उसके बाद बात कर लेते हैं फॉरेस्ट गार्ड की, ठीक है। उसके बाद बात कर लेते हैं फॉरेस्ट गार्ड की, इसमें ट्वेल्थ पास, ठीक है। इसमें आपका फिजिकल स्टैंडर्ड जैसा कि hssc मांगती है वैसा ही फिजिकल स्टैंडर्ड, 25 किलोमीटर वॉक चाहिए भाई 4 घंटे में, 25 किलोमीटर की वॉक चाहिए 4 घंटे में। और इसके साथ साथ आपकी हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर नॉर्मल सी हाइट दी गई है, चेस्ट आपकी सेवेंटी नाइन सेंटीमीटर दी गई है, ठीक है। 5 सेंटीमीटर का आपके पास फुलाव होना चाहिए। और वहीं बात कर लेते हैं वुमेन्स की, तो 14 किलोमीटर की, 14 किलोमीटर की आपकी वॉक दी गई है 4 घंटे में, ठीक है। हाइट आपकी 150 सेंटीमीटर, ठीक है।
और दोस्तों इसमें तो करिश्मा कर दिया, वुमेन की भी चेस्ट देखी जाएगी, वाह भाई वाह, वुमेन की भी चेस्ट देखी जाएगी चौहत्तर, चौहत्तर सेंटीमीटर, ठीक है। एक्सपेंशन भी फुलानी भी पड़ेगी भाई, ठीक है, कोई भाई माइंड मत करना, मजाक के तौर पे बात की गई है, लेकिन हाँ रियल दे गई है, 5 सेंटीमीटर तक वुमेन को ही फुलानी पड़ेगी अब की बार, ठीक है। उसके बाद बात कर लेते हैं स्टेनो की, ठीक है। स्टेनो की आपकी एक पोस्ट है भाई, ठीक है, इधर पोस्ट कम है लेकिन अब ऊपर पोस्ट ज़्यादा है। स्टेनो की आपकी एक पोस्ट रहेगी, ट्वेल्थ पास होना चाहिए, ठीक है, 80 डब्ल्यू पी एम की आपकी स्टेनो में, अ, स्पीड होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद स्टोर कीपर की भी है, नॉर्मल आपके पास प्लस टू पास होता आपका काम, काम चल जाएगा। उसके बाद फिर आपका ड्राइवर की पोस्ट है, ठीक है, आपके पास भाई जो आपका लाइसेंस वगैरह वो होना चाहिए, आपके 10वीं पास होना ज़रूरी है। उसके बाद एम टी एस, ये आ गई एक और काम की पोस्ट, एम टी एस, ठीक है, नॉर्मल 10वीं पास होना चाहिए आपको, ठीक है, 3 साल का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है दोस्तों। बात कर लेते हैं एग्जाम डेट की। एग्जाम डेट हमने ब-, बता दिया आपको, फरवरी में रहेगी, ठीक है। पेपर में क्या आएगा वो देख लेना भाई, पूरा नोटिफिकेशन आपके सामने है, ठीक है। टेक्नीशियन में आएगा बेसिक साइंस आएगी, अर्थमेटिक, मेंटल एबिलिटी, reasoning वगैरह जो 20-20 नंबर के सारे पोर्शन रहेंगे, ठीक है। एलडीसी में देख लो ये 25-25 नंबर का, फॉरेस्ट गार्ड में 40 नंबर का आपका रिलेट जो फॉरेस्ट से रिलेटेड है वो रहेगा, ठीक है दोस्तों। बाकी नोटिफिकेशन आप पढ़ लेना, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे देंगे, ठीक है। और दोस्तों आपको फिर से कहना चाहेंगे, आप हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा नोटिफिकेशन का, ऑफिशियल नोटिफिकेशन का लिंक मिल जाएगा, ठीक है। फीस की बात कर लेते हैं दोस्तों, जो फीस रहेगी जनरल के लिए है भाई आपकी 1500 रुपये फीस, ठीक है, जनरल के लिए आपकी 1500 रुपये फीस। और वहीं बात करें एस सी एस टी जो रिजर्वेशन कैटेगरीज हैं उनकी आपकी 700 फीस रहेगी, ठीक है दोस्तों। देख लेना दोस्तों, ये फुल नोटिफिकेशन दिया गया है, इसमें सारी जानकारी है। दोस्तों चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों, बार बार आपसे, अ, उम्मीद लगा रहे हैं, आपका एक, एक सब्सक्राइब या एक लाइक हमको मोटिवेट करता है दोस्तों आगे बढ़ने के लिए, ठीक है दोस्तों। प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। और जो भाई वीडियो को देख के वैसे चले जाते हैं उनसे मैं इतना ही कहना चाहूँगा दोस्तों, धोखा कर रहे हो आप हमारे साथ, ठीक है। इतना इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं दोस्तों, सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें, इतना तो फर्ज आपका भी बनता है, ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों धन्यवाद, भगवान करे आपका दिन शुभ रहे, ऐसा तो हम नहीं बोल सकते, रात को हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। चलो शुभ रात्रि, गुड नाइट।